Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम बात करेंगे ये जो वैकेंसीज निकली हुई है minister of communication department of post India में निकली हुई है। यहाँ आपका notification नंबर दिया हुआ है एंड कौन सी डेट को notification आया था वो बताया। देखिए कि एप्लीकेशन इनवाइटेड जो भी एलिजिबल इंडियन सिटीजन है वो अप्लाई कर सकते हैं। स्किल्ड आर्टिशियन की पोस्ट है, general central service group C non gazetted and non ministerial रहेगी। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कौन सी ट्रेड में कितनी वैकेंसीज एंड आगे उसकी ब्रेकेज बता रखी है। जैसे मैकेनिक मोटर व्हीकल भी बता रखे है थ्री वैकेंसीज हैं, वन आपकी अनरिजर्व में, वन आपकी ईडब्ल्यूएस में, वन आपकी एसटी में है। मोटर व्हीकल इलेक्ट्रिकल की बता रखी है टोटल टू है, वन आपकी अनरिजर्व में एंड वन आपकी ओबीसी में है। वेल्डर में बता रखी है एक ही वैकेंसीज है ओबीसी कैटेगरी के, टायरमैन की एक है, अनरिजर्व कैटेगरी की है। टिन स्मिथ की यहाँ पे दे रखी है एक है अनरिजर्व कैटेगरी की है, पेंटर की एक है एससी कैटेगरी की एंड ब्लैक स्मिथ की एक है यहाँ पे एससी कैटेगरी की है। वैकेंसीज इन्होंने बता रखी है कि जो एक्स सर्विस मैन के लिए रिजर्व है वो यहाँ पे इन्होंने जो बता रखी है अनरिजर्व या ईडब्ल्यूएस या एसटी में किसी से ये जो वैकेंसीज है वो फिल की जा सकती है। Then यहाँ पे नेक्स्ट दे रखे है कि वर्टिकल जो इन्होंने बता रखे है कि reservation for what economic weaker section, जैसे इसमें से जो है fill be filled from unreserved category, ये जो वैकेंसी है ये अनरिजर्व कैटेगरी से ही फिल की जाएगी। पे स्केल उन्होंने बता रखा है जो स्किल आर्टिशियन करेगा उन्नीस हज़ार नौ सौ जो स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट डेट जो दे रखी है एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने की तेरह मई दो हज़ार तेईस पाँच बजे से पहले पहले आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेंड कर देना है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रखा है जो एज लिमिट है डायरेक्ट रिक्वायरमेंट रहेगी 18 से 23 साल के जो कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं। एज आपकी जो काउंट की जाएगी वो 1 जुलाई 2023 तक काउंट की जाएगी। और ये जो इन्होंने एज बता रखी है 18 से 30 साल, ये अनरिजर्व एंड जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आते हैं उनके लिए है। एस सी एस टी वालों को फाइव ईयर्स की रहेगी, ओबीसी वाले जो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं उन्हें थ्री ईयर्स की रहेगी, जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं यानी ई एस एम कैटेगरी उन्हें अप टू थर्टी सेवन ईयर्स तक की रहेगी। जो भी मतलब यहाँ पे उन्होंने बता रखे है जो भी इंस्ट्रक्शन वगैरह रहेंगे उसके अकॉर्डिंग है। और आप अगर किसी भी मतलब कैटेगरी में रिलैक्सेशन पाना चाह रहे हैं, अगर आप ईडब्ल्यूएस में या एक्स सर्विसमैन में या एससी में या एसटी में या ओबीसी में, तो आपके पास रेलिवेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए, तभी आपको जो उसका आपको बेनिफिट वगैरह मिलेगा। एजुकेशनल एंड क्वालिफिकेशन बता रखे लिखा है कि आपकी जो certificate in the respective trade में आपने जैसे यहाँ पे आप अप्लाई कर रहे हैं ब्लैक स्मिथ या वेल्डर या मोटर व्हीकल मैकेनिक, आपके पास एक ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए रिस्पेक्ट जो भी आपका है किसी भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट से, गवर्नमेंट से, या फिर आपने लिखा है कि एट पास की होनी चाहिए, उसके साथ साथ आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए जो भी आपका रेलिवेंट ट्रेड रहेगा। और अगर आप मोटर व्हीकल मैकेनिक के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास एक वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए हैवी व्हीकल्स को ड्राइव करने का। सिलेक्शन बता रखी है, सिलेक्शन लिखे है कि कैंडिडेट की जो भी स्किल्ड आर्टिशियन की जो सिलेक्शन है, जो कैंडिडेट रिक्वेस्टेड क्वालिफिकेशन है उसके बेसिस पे रहेगी। और जो यहाँ पे मोटर मोटर व्हीकल मैकेनिक के लिए बता रखी है आपका एक कॉम्पिटेटिव ट्रेड टेस्ट रहेगा।
और ड्राइविंग वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। जो भी आपका सिलेबस वगैरह रहेगा, वेन्यू का डेट एंड टाइम रहेगा, उसको लेकर जो भी एलिजिबल कैंडिडेट रहेंगे उन्हें जो है सेपरेटली इंटीमेट कर दिया जाएगा और जो नॉन एलिजिबल कैंडिडेट है अगर उन्हें लगेगा कि वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है तो उन्हें कोई भी इंटीमेट नहीं किया जाएगा इसके रिगार्डिंग। ये यहाँ पे इन्होंने स्पेशली बता रखा है। एप्लीकेशन में आपने क्या क्या लिखे कि आपने अपनी जो पर्टिकुलर डिटेल्स है वो लिखनी है, जैसे आपका नेम हो गया वो आपने ब्लॉक लेटर्स में लिखना है, फादर नेम हो गया, कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, ट्रेड के लिए कर रहे हैं, परमानेंट एड्रेस आ जाएगा विद पिन कोड के साथ, एड्रेस आ जाएगा कोरेस्पॉन्डेंस पिन कोड के साथ, email ID, mobile number, citizenship, date of birth, कौन से आप मतलब क्रिश्चियन ईरा में लिखनी है, एज आपकी जो है 1 जुलाई 2023 तक कितनी हुई है, कितने months years and month days के हुए हैं, कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, कौन सा यहाँ पे अगर कोई और कैटेगरी वो क्या है, educational qualification, technical qualification, experience, trade experience, अगर आप यहाँ पे मोटर व्हीकल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ये सारे डिटेल्स जो आपने पर्टिकुलर उसमें भरनी है। और इसके साथ साथ कैंडिडेट ने एक अपना सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी जो है इसके साथ आपने वहाँ पेस्ट करना होगा और आपने कौन कौन से एप्लीकेशन के साथ कौन कौन से जो डॉक्यूमेंट है वो लिखने हैं यहाँ पे उन्होंने बता रखे उसके साथ मतलब सेंड करने हैं। लिखे कैंडिडेट के जो सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज रहेंगे, एक उनका एज का प्रूफ रहेगा, एक उनका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का रहेगा, जो भी उनकी रहेगी टेक्निकल क्वालिफिकेशन रहेगी। अगर वहाँ मोटर व्हीकल मैकेनिक के लिए अप्लाई करने हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस रहेगा, अगर वो किसी रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो उसका रहेगा, अगर वो ई डब्ल्यू एस में आते हैं तो उनका इनकम एंड सर्टिफिकेट रहेगा 2023 एंड 24 यानी करंट ईयर का। एक्स सर्विस मैन है तो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट रहेगा, ट्रेड एक्सपीरियंस रहेगा अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, अगर आप ओबीसी में आते हैं तो आपका नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट। ये जो आपने इन सभी की जो है सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी सेंड करनी है और इसमें से ये अगर आप उसमें आते हैं तो ही करनी है, अगर आप जैसे ओबीसी में है तो आपको ओबीसी की करनी है, अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो आपको डिस्चार्ज, आपने अपने उसके अकॉर्डिंग देख लेनी है कि आपका कौन कौन सा सर्टिफिकेट रहेगा। देन यहाँ पे इन्होंने स्पेशल लिखा है कि अगर कोई कैंडिडेट है वो यहाँ पे बेनिफिट पाना चाहता है रिजर्व वैकेंसीज का या फिर एज रिलैक्सेशन पाना चाहता है, अगर जैसे यहाँ पे ईडब्ल्यूएस का या एससी का या एसटी का या फिर एक्स सर्विसमैन का, तो आपको अपने जो रेलिवेंट सर्टिफिकेट है वो इसके साथ अटैच करने हैं, तभी आपको उसका बेनिफिट मिलेगा। अदरवाइज आपको जो है यहाँ पे जनरल कैटेगरी में ही ट्रीट किया जाएगा। यहाँ पे उन्होंने स्पेशली बता रखा है सेपरेट एप्लीकेशन, अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको अपना जो एप्लीकेशन है वो सेपरेट सेपरेट करके हर एक ट्रेड के लिए सेपरेट एनवलप में ही सेंड करना है। यहाँ पे लिखा है कि सुपरस्क्राइब करना है एनवलप के ऊपर पोस्ट अप्लाइड, कौन सी आप पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं एंड कौन सी ट्रेड के साथ एप्लीकेशन आपको जो सेंड करना है। यहाँ पे इन्होंने स्पेशली एड्रेस बता रखा है, आपने अपना जो एप्लीकेशन है the senior manager mail motor service 134 A Sudam Kalu Ahir Marg Worli Mumbai 400018, इस एड्रेस पे सेंड करना है। और अगर आप चाहें तो स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पे रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप अपना एप्लीकेशन स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट के अलावा किसी अदर मोड से भेज रहे हैं तो उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और ना ही आपने एक सिंगल एप्लीकेशन में मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करना है कि हाँ आप वहाँ पे वेल्डर के लिए भी कर रहे हैं, मोटर व्हीकल के लिए भी कर रहे हैं, ब्लैक स्मिथ के लिए भी कर रहे हैं, टिन स्मिथ, आपने जस्ट एक एनवलप में एक ही पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। अगर आपको एक से ज़्यादा करना है तो आपको हर एक एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अलग अलग डॉक्यूमेंट लगा के अलग अलग एनवलप में सेंड करने हैं, तभी आपको आएगा। लास्ट डेट जो दे रखी है एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने की तेरह मई दो हज़ार तेईस पाँच बजे से पहले पहले यहाँ पे जो एड्रेस दिया हुआ है इस पे आपका एप्लीकेशन फॉर्म पहुँच जाना चाहिए। एप्लीकेशन आपने अपनी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन भरनी है, जैसे यहाँ पे इन्होंने बता रखी है सारी इन्फॉर्मेशन उस पर होनी चाहिए, कोई भी ऐसा मिसमैच नहीं होना चाहिए। Then जो भी इसमें आपने फोटो आपकी जो है वो भी सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए, अगर वो विदाउट सेल्फ अटेस्ट उसे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। जो भी यहाँ पे डिजायर्ड डॉक्यूमेंट बता रखी है, जैसे यहाँ पे लिस्ट बता रखी है, ये सारे जो डॉक्यूमेंट अगर जो भी आपका आ रहा है आपकी पोस्ट उसके अकॉर्डिंग आपने सेल्फ अटेस्टेड करके ही सेंड करना है। अगर आपने यहाँ पे विदाउट सेल्फ अटेस्टेड फोटो या फिर इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन है या फिर आपने without copies of desired certificate या फिर आपने कोई भी ऐसा कुछ भी है भाई हाँ विदाउट सेल्फ अटेस्टेशन के भेज दिया, उसे सीधा रिजेक्ट कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन जो फॉर्मेट है या फिर जो इसकी रिक्वेस्टेड डिटेल्स वगैरह है, जैसे क्या एज लिमिट हो गई या फिर एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, कैटेगरी, तो वो जो है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। ये इसका पूरा का पूरा एप्लीकेशन फॉर्म रहेगा। ये हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि कैसे कैसे भरना है, क्या क्या रहेगा। तो ये आपको पूरी की पूरी यहाँ से डिटेल्स मिल जाएगी, कितनी कितनी वैकेंसीज है, टोटल टेन वैकेंसीज है। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है डिफरेंट डिफरेंट ट्रेड्स में रहेगी। लास्ट डेट जो यहाँ पे इन्होंने बता रखी है आपके एप्लीकेशन फॉर्म को सेंड करने की, वो तेरह मई 2023 है। जिस अगर आप चाहें तो स्पीड पोस्ट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं। ऑफलाइन मोड से आपने अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सेंड करना है। यदि आपको इससे रिलेटेड और अधिक जानकारी चाहिए तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। यदि आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।